तो गाइस मैं हूँ अभी शेक और आप देख रहे है रैसल अभी तो भाई इस बार तो WWE ने खुद ही टीज कर दिया कि CM Punk अपना रिटर्ण WWE में ही कर रहे है भाई जहां पर मैं बात करूँ यार वो डेम मेडिसर जब बोल रहा है ना बैठके कि नहीं CM Punk नहीं आ रहे है करते है तो रिसेंटली होता का है WWE अपने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेयर करती है जहाँ पर हमको देखने के लिए मिलता है जो आपस में ब्रॉल कर रहे हैं महाँ पर डवल डवली मूव का नाम लिखते है सिम्स के यूजेज जी टी एस अगर आपको जी टी एस नहीं पता तो यह CM Punk का मूव ता उसके बाद डवल डवली कैप्शन में भी लिखते है कि सिम्स के नाका मूवरा यूजिंग डीपली म अगर आप अभी तक भी आप नहीं समझे तो आप क्या भी फायदा, CM Punk के लिए ही यह सारे चीज़े यूज होती थी, अगर इसके बाद भी और मैं बताऊं यह भी चीज़े अभी तक नॉर्मल है, इसके बाद भी अगर मैं आपको बताऊं तो भाई इस पर नीचे comment भी आत चोटे चोटे न्यूस पोर्टल चीक-चीक के बता रहें, इन फैक मैं खुद चीक-चीक के बता रहा हूं कि CM Punk WWE में अपना वापस आ रहे हैं, WWE में अपना रिटर्न कर रहे है, कोडी रोड्स के टाइम पर भी ऐसे हुआ था, लेकिन इस डेम मेडिसर को कौन समझाए, कि हम को पता है, तुम्हां में रिपोर्ट मत दो, कि CM Punk नहीं आ रहें, यह डेफिनेटली 100% शोर है, कि CM Punk WWE में अपना रिटर्न कर रहे हैं, लेकिन वो कव करेंगे Survivor Series या Royal Rumble, इसके बारे में अभी confirm नहीं है, अगर वो Survivor Series या Royal Rumble में कर रहे हैं, तो भाई, इस से related मैंने कल के दिन एक चैनल पर वीडियो डाली थी, आप वो जाकर के वीडियो देख सकते हो, उसमें मैंने डीटेल में बता रखा है, कि अगर CM Punk Survivor Series में अपने रिटर्न करते हैं, या Royal Rumble में रिटर्न करते हैं, तो वो किस तरह से evacuate होगा, तो भाई, आप लोग ने आगर वो वीडियो नहीं देखी, तो आप लोग जाकर के देख सकते हो, चैनल पर, तो बस भाई, आज की वीडियो यहीं तक कित, अगर आप को वीडियो अच्छी लगी, तो वीडियो को लाइक जुरू करना, और चैनल को सब्स्क्राइब करना, मत भूनना,